दोस्तो जापान में एक लैंड है ओकी नावा जहांपर लोग 100 साल से भी जादा जीते हैं और 80-90 साल के लोग भी खुची-खुची उठकर अपने काम पर जाते हैं और मरते दम तक रिटायर होने का नाम नहीं लेते हैं यानि पुरी दुनिया में सबसे खुशाल और सफल जिन्दगी जापान के लोग ही जीते हैं क्योंकि वो अपनी लाइफ में एक फॉर्मूले का यूज़ करते हैं जिसका नाम है इकी गाई यानि की जीने की वज़ा यानि की वो लोग मानते हैं कि आप किसी ना किसी मकसद के लिए इस दुनिया में आई हुए हो और वही मकसद आपका इकी गाई होता है यानि कि आप अपने इकी गाई मतलब अपने मकसद के अलावा और कोई भी काम करते हो तो आपको उसे करने में बिल्कुल भी मजा नहीं आएगा और आप अमेशा स्ट्रेस में रहोगे और आपका दिमाग हमेशा उस मकसद की तालास में लगा रहेगा लेकिन खुशी की बाद तो यह है कि इस फॉर्मुले की मदद से यानि इकी गाई की मदद से कोई भी अपने मकसद को फाइंड आउट कर सकता है दोस्तो जब आप लोग अपनी स्टेडी को कम्पलीट करके कमाने के लिए जाते हो तो कोई आपसे कहता है कि वो काम कर ले जो करना तुझे पसंद है तो कोई आपसे कहता है कि वो काम कर ले जिसमें तुझे बहुत ज़्यादा पैसा मिले तो कोई यह कहता है कि वो काम कर जो दुनिया के लिए अच्छा हो लेकिन वो इन चारों में से एक काम करने के लिए कहते हैं जो कि सबसे wrong advice है तो इकी गाई इन सबका combination है आपको पता भी नहीं है इन में से एक भी पार्ट में सोने से कितनी बड़ी problem create हो सकती है इसे हम एक diagram की मदद से समझेंगे तो सबसे पहला circle है what you love जिसमें वो चीज आती है जो करना आपको पसंद है और second circle है what are you good at जिन कामों को करने में आप अच्छे हो और third circle में आता है what you can be paid for जिन कामों को करने से आपको पैसे मिलते है और in last, fourth circle में आता है what the world needs दुनिया को किन कामों की ज़रुत है तो first और second circle को मिलाकर आपको अपना passion मिलेगा यानि कि जिस काम को करने में आप अच्छे हो और आपको पसंद भी है तो वो आपका passion होगा example नई चीजे करना आपको पसंद है और नई चीज सिखकर आप programming करते हो तो वो आपका passion हुआ next, second और third circle के interaction से आपको आपका profession मिलेगा यानि कि जिन कामों को करने में आप अच्छे हो और उन कामों को करने से आपको पैसा भी मिलेगा example जैसे कुछ नया सिखकर आपने एक app बनाई है तो उस app को बनाने के लिए आपको पैसा मिलेगा तो वो आपका profession हुआ third और fourth circle के combination से आपको आपका vocation मिलेगा यानि कि जिस काम को करने से आपको पैसे भी मिले और उस काम की दुनिया को भी जरुरत हो तो वो होगा आपका vocation यानि आपने बनाई हुए app दुनिया के लिए best suitable है तो वो हुआ आपका vocation और last में first और fourth circle के combination से आपको आपका mission मिलेगा यानि कि जो काम करना आपको पसंद है और वो दुनिया की भी need है तो वो काम है आपका mission example जिस काम की दुनिया को need थी और वो काम करना आपको पसंद था तो आपकी पसंद और दुनिया की need मिलकर बनेगा आपका मिशन लेकिन प्रॉग्लम जब आती है जब लोग आपको सिर्फ अपना पैशन फाइंड करने के लिए बोलते है जबकि पैशन तो सिर्फ फिकी गाई का एक पार्ट है लेकिन आपके लिए और भी तीन कंपोनेंट फाइंड आउट करना बहुत जरूर है चलो मैं आपको इसे एक एक एक्जामपल से समझाता हूँ जैसे अगर आपको कुकिंग करना पसंद है और आप कुकिंग में बहुत अच्छे हो और दुनिया को भी आपका खाना बहुत पसंद है मतलब दुनिया को आपकी कुकिंग की जरूरत है और दुनिया आपको इस काम के लिए पैसे भी देती है मतलब आपकी कुकिंग इन चारो कॉम्पोनेट्स को सैटिस्फाइ करती है मतलब cooking आपका इकीगाई है आपका यह हम होना चाहिए कि एक ऐसे work को find out करना जो कि passion, profession, vocation और mission चारो components को satisfy करे और इन चारो components के बीच में ही आपको आपका इकीगाई मिलेगा यानि कि वो काम मिलेगा जिस काम को करने में आप अच्छे हो जो काम करना आपको पसंद है जिस काम को करने से आपको पैसे मिलेंगे जब यह चारो components satisfy होंगे तब ही आप एक लंबी stress free और सफल जिंदिगी जी पाएंगे अपने एकीगाई को find करके और उस पे work करके आप irreplaceable level achieve कर सकते हो इवन technology भी आपको replace नहीं कर सकती जिसका सबसे best example है Mark Court जो की Rolls Royce के coach line painter है जो की world की most expensive cars में से एक है वो Rolls Royce car पर अपने हाथों से line draw करते हैं जो की एक बहुत rare skill है इसलिए उनको आज तक कोई भी replace नहीं कर पाया तो दोस्तों आपको भी अपना एकीगाई find करना पड़ेगा ये आपको एक दिन में नहीं मिलेगा लेकिन आपकी intuition से यानि कि आपके अंदर की आवाज और आपकी curiosity से एक दिन मिल ही जाएगा जिस दिन आपको अपना एकीगाई मिलेगा आपको खुद ही पता चल जाएगा कि हाँ मुझे ये काम करना पसंद है इस काम में मुझे पैसे भी मिलते है और इस काम में मैं अच्छा भी हूँ और इस काम की दुनिया को भी जरूरत है मतलब चारो components इससे satisfy होते हैं तो दोस्तों मैं आपको ये सारी बाते इकीगाई book से बता रहा हूँ अगर आप इस book को read करने में interested है तो आप इसे purchase भी कर सकते हैं link description में दिया हुआ है जाकर check करने तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने आपको जपान के एक गाउ ओकी नावा के लोगों के बारे में कुछ बाते बताईए तो अगर आपको इस वीडियो से कुछ भी सीखने को मिलाओ तो इस वीडियो को like जरूर करो और ऐसी amazing book summaries को देखने के लिए हमारी चैनल को subscribe करो और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने friends के साथ care करो सो गाइस मैं में उता हूँ आपसे नई वीडियो में new topic के साथ तब तक के लिए वीडियो देखते रो और सीखते रो thanks for watching